हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब उमेद करते हैं आप सब बहुत अच्छी होंगे और आज की वीडियो आप थमनेल देखकर समझ गए होंगे कि किस टॉपिक पर होने वाली है तो दोस्तो आज की वीडियो में आज आपको बताया जाएगा कि गर्वावस्ता के दोरान पेट का आकार गोल क्यों दिखाई देता है लंबा क्यों दिखाई देता है इसके क्या रिजन होते हैं और क्या इसका बेबी बॉय या फिर गर्ल होने से कोई करेक्शन है मतलब आउट केलियर हो जाएं इसलिए आप वीडियो को मिस्त ना करें पूरा एंड तक जरूर देखेगा चलिए आज की वीडियो शिरू करते हैं वीडियो पसंद आता है आप लोगों को तो लाइक साती चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को दबाना बिलकुल भी न नोटिफिकेशन आप तक पहुस्ती रहे चलिए आज की वीडियो शिरू करते हैं और चान लेते हैं कि गर्वती महलाओं का पेट गोल दिखाई देता है या फिर अंडा का शेप में दिखाई देता है तो यह किस बात का संकेत देता है दोस्तों जब आपकी प्रेगिंसी कन अगर पेट अगर बच्चा एकदम है बेबी की ग्रोथ अच्चे से हो रही है अब बात यहां पर आती है कि पेट अगर गोल शेप में दिखाई देता है तो यह किस बात का संकेत होता है अगर पेट लंबे आकार में दिखाई देता है कहने का मतलब अंडा का शेप में दिखाई देता है तो यह किस बात का संकेत होता है तो इस टॉपिक को लेकर काफी गर्वती महलाओं के मन में डाउट है चलिए आप वो डाउट के लिए करती है दोस्तों जब आपकी बढ़ने लगता है और उसी हिसाब से हमारा पेट का आकार भी दिखाई देने लगता है अब बात यह आती है कि अगर पेट का आकार गोल शेप में है तो यह किस बात का संकेत है दोस्तों अगर आपके बेबी की पोजिशन मालेज आपके बेबी की पोजिशन उपरी साइड में जादा है आपका बच्चा उपरी साइड में जादा रहना पसंद करता है तो जहीं सी बात है आपके आपका जो पेट का आकार है वो आपको गोल ही नजर आएगा अब मान लेते हैं कि आपका बच्चा नीचे की तरफ जादा रहता है उसे अच्छा लगता है कॉंफटेव के उपर depend करता है, या फिर आपका पेट गोल हो, या फिर आपका पेट लंबा हो, तो ये totally बेबी की position के उपर ही depend करता है, अब काफी लोगblick मानते हैं कि अगर जैसे आपका पेट का आकार गोल शेप में दिखाई देता है तो ये संकेत बताता है कि आने वाला बच्चा लड़की होगी और माना जाता है कि अगर आपके पेट का आका नीचे की तरफ ज़्यादा जुका हुआ आपको महसूस होता है बच्चे की किक नीचे की तरफ ज़्यादा महसूस होती है तो ऐसे में सबसे ज़्यादा चांस बेटी बॉई होने के होते हैं जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है मैंने आपको साफ साफ किलियर बता दिया है दोस्तों इसका लड़का लड़की से कोई भी लेना देना नहीं होता है ये सिर्फ बेबी की position के उपर depend करता है चाहे वो फिल लड़का हो या फिल लड़की हो तो आशा करते हैं गाईस आपके जितने भी doubt ते वो इस वीडियो में clear हो गए होंगे अगर हमारी वीडियो से आपको थोड़ी से भी help मिलती है information अच्छी लगती है अगर इस वीडियो से आपके सारे doubt के लियर हुए होंगे तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल आइकन को दबा कर all बटन पर जरूर प्रेस कर ले चलिए आज की वीडियो यही समाप्त करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक पर